नमस्कार। हाथ और पैर के पॉइंट शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पैर तो आप समझते हैं, पैरों के बहुत सारे Acupressure point आपको पीछे मैंने बताए थे, लेकिन आपको ये बता दूं कि ये जो छोटी अंगुलियां हैं ये हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण जो है स्थान रखती है। देखिए, हम एक्यूप्रेशर पद्धति और सुजोक पद्धति, सुजोक में क्या होता है कि जो एक्यूप्रेशर के बहुत माइनर पॉइंट होते हैं वो अंगुलियों के ऊपर होते हैं, उन पॉइंट्स को भी जो है हम आइडेंटिफाई करते हैं और उन्हीं में प्रेशर देते हैं। उनमें मेथी दाना हुआ, चुंबक हुआ, वो जो है वो हम टेपिंग के द्वारा बांधते भी हैं, तो उससे क्या होता है कि एक रिजल्ट मिलता है। देखिए, वैसे अगर आपको कोई बहुत विशेष बात नहीं पता, विशेष कोई आ, इसके अनुभव नहीं है, तो आपको मैं कुछ चीजें बताता हूं जो अगर नियमित रूप से करें, घर में बुजुर्ग हैं उनका करें, या खुद भी जो है अपने पॉइंट भी दबा सकते हैं, या किसी और के पॉइंट भी दबाने हो तो दबाइए। देखिए, पैरों में अगर कोई समस्या है, दर्द है, शरीर में भी कहीं दर्द है, आपने जो है एक तरीके से एक साथ ही कर दिया, मतलब कोई ऐसा नहीं कि कोई एक पॉइंट पे आपने प्रेशर किया, तो वो पॉइंट मैं आपको बताता हूं। हमारी जैसे ये चार अंगुलियां हैं, इस इन अंगुलियों में देखिए ये जो उभरा हुआ हिस्सा है, अंगुलियों के ऊपर एक गोल सा जो है आपको उभरा हुआ हिस्सा नजर आएगा। ये उभरे हुए हिस्से जो है इनको आप इस तरीके से, ये हमारे इस अंगुली का सेंटर पॉइंट है, एनर्जी पॉइंट है, इसको ऐसे अंगूठे से इस तरीके से आप दो दो मिनट इन पॉइंट्स को दबाएंगे तो बहुत ज्यादा जो है कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो इनमें दर्द होगा। आ, सीधा आप लेटा दीजिए, खुद जो है वैसे घुटना मोड़ कर किसी भी पॉइंट को दबाएंगे तो उसका असर बहुत कम हो जाएगा, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन पूरा मिलता नहीं है। हम सीधे बैठ जाएं या सीधे लेट जाएं और कोई पॉइंट दबाए तो उसका असर बहुत ज्यादा आता है। तो इस तरीके से अंगुली का इस तरीके से पॉइंट हमने ये दबाया। अब देखिए एक और तरीका आपको बताऊं कि यहां पर ये पॉइंट है और पॉइंट से जब हम नीचे की ओर चलते हैं तो ये अगर दोनों पैर की, दोनों हाथ है ये हमारे, ये पैर के बीच वाली जो दोनों अंगुलियां हैं ये हमारे पैर हैं। तो अगर किसी को घुटने के पीछे की नस का दर्द है, यहां पर दर्द है, या पिंडलियां बहुत ज्यादा टाइट है, तो ये जो दो अंगुलियां हैं इन दोनों अंगुलियों में यहां से ऐसे दबाते हुए इस तरीके से नीचे तक जाना, यानी अंदर अंदर की जो हमारी ये ये पाइपलाइन है इसको हम ब्लड सर्कुलेशन के द्वारा ऐसे सक्रिय करेंगे। इस तरीके से दबाइए। ये जो पॉइंट्स हैं ये जब दबेंगे तो आपके पैरों के अंदर ब्लड सर्कुलेशन चालू हो जाएगा। कोई और दबाए, हल्के हाथों से दबाए, बहुत ज्यादा प्रेशर ना करें क्योंकि दर्द बढ़ जाता है, कई बार ऐसा लगता है यहाँ दर्द बहुत ज्यादा है, तो हल्के हाथों से इसको प्रेशर आप करेंगे और चारों अंगुलियों को लगातार करिए। दो हाथ है, दो पैर है, इनके पीछे के पॉइंट है, तो यानी लगभग शरीर के पीछे के पॉइंट जो है उनको ये बहुत अच्छा रिलीफ देता है। इसी प्रकार पैर के, एक पैर के साथ दूसरे पैर को भी आपको करना है, तो इसको भी ऐसे ही दबाइए। ये पैर की अंगुली, वैसे मैंने आपको पीछे वीडियो में ये बताया हुआ है कि इस पैर की अंगुली से लेकर यहां तक ऐसे ऐसे पॉइंट आप दबाते जाइए इस तरीके से, ये आपके पूरे पैर के लिए बहुत बढ़िया है। मैं आपको अद्भुत बातें बताता हूं जिनमें कोई भी सामान्य रूप से कर सके, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आए, ऐसी मेरी अपेक्षा रहती है। तो ये जो आप इस तरीके से दबाएंगे तो ये ये दबाते जाएंगे दबाते जाएंगे, ऐसे आपको पूरा शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन एकदम से सुचारू हो जाएगा। तो ये पैर की अंगुलियों का आज विशेष महत्व मैंने बताया है। इन अंगुलियों के पॉइंटों को आप खाली नहीं जाने दें, रोज अगर दबाएंगे तो नियमित अभ्यास से आपको बहुत अच्छा लाभ जो है वो मिलने की संभावना रहेगी। तो दोनों पैरों की चार अंगुलियां हैं, इसमें भी चार और इसमें भी चार। अंगूठा जो है इसका एक अलग महत्व है। वैसे अंगूठे के पॉइंट भी दबाए तो कोई मनाही नहीं है, लेकिन इसका एक अलग महत्व है। ये हमारे गर्दन के एरिया को रिप्रेजेंट करता है और गर्दन की नसों को जो है ये पूरा आ, सही करता है। तो उसके लिए आपको अलग से मैं एक वीडियो बताऊंगा कि अंगूठे में कहां कहां हमें पॉइंट जो है वो दबाने चाहिए। तो ये अंगुलियों के उभरे हुए हिस्से को आप विशेष रूप से याद रखिएगा। तो आप दीजिए इजाजत मुझे Dr.Manojyogacharya को त्रिनेत्र टीवी के लिए त्रिनेत्र योग धाम से। नमस्कार।